नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेव फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गन्ने में पोटाश डालने का सही तरीका क्या है, गन्ने की फसल के अंदर पोटाश को हम किस तरीके से डाल सकते हैं और इसके क्या फ़ायदे हैं और इसकी यदि कमी हमारी फसल के अंदर आती है तो हमें क्या नुकसान देखने को मिल सकते हैं। पूरी जानकारी किसान भाइयों इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को आप पूरा देखें, तभी किसान भाइयों आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। किसान भाइयों, पोटाश जो है ये एक ऐसा तत्व है, एक ऐसा खाद है जिस तरीके से हमारे गन्ने की फसल के अंदर नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है, फास्फोरस की आवश्यकता पड़ती है, उसी तरीके से पोटाश की आवश्यकता भी हमारी गन्ने की फसल के अंदर पड़ती है। इसी के बारे में आज ये पूरी जानकारी देने वाला हूँ। इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इससे ज़्यादा फ़ायदा अपने गन्ने की फसल के अंदर ले सकते हैं। कल जो हमने वीडियो डाली थी उसमें एक किसान भाई जो जय श्री राम करके उनका चैनल है, उन्होंने एक कमेंट किया था कि आप डेली एक कीटनाशक के ऊपर वीडियो बना करके दे रहे हैं, हम कहाँ तक कीटनाशक अपने गन्ने की फसल के अंदर डालें। तो देखिए, मैं सभी किसान भाइयों के लिए ये बात बोलना चाहूँगा कि मैं लगभग पाँच से छः वीडियो में ये बात बता चुका हूँ कि लगभग आपको दो महीने के अंदर एक बार कीटनाशक का उपयोग करना है और यदि कोई कीटनाशक तीन या चार महीने की अवधि वाला है तो उसके बाद ही आपको अगले कीटनाशक का उपयोग करना है। यदि आप बार बार उपयोग में लाएंगे तो आपकी ज़मीन भी बंजर हो जाएगी, आपकी जेब से पैसा भी बहुत खर्च हो जाएगा और आपको सिर्फ नुकसान ही देखने को मिलेगा। मैं कभी भी आपसे ये नहीं कहूँगा कि आप डेली या बार-बार आप कीटनाशक का या ग्रोथ प्रमोटर का उपयोग करें। किसी भी एक खाद को डालने के बाद आपको कम से कम दो महीने का या फिर पैंतालीस से पचास दिन का अंतर रखना चाहिए। ये जो मैं लगातार आपको वीडियो बना करके दे रहा हूँ ये सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है, ताकि आपको अच्छी जानकारी हो कि हम गन्ने की फसल के अंदर कौन सा किस तरीके से क्या उपयोग में ला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, आज हम जो बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं पोटाश के बारे में कि गन्ने की फसल के अंदर पोटाश का क्या कार्य होता है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, जैसे ही पोटाश आप अपने गन्ने की फसल के अंदर डालते हैं ये एंजाइमों की क्रियाशीलता को बढ़ाता है, ठंडे और बादलयुक्त मौसम में पौधों द्वारा प्रकाश के उपयोग में वृद्धि करता है, जिससे पौधे में ठंडक और अन्य अन्य जो हमारी अनुकूल प्रतिकूल परिस्थितियां होती हैं उन्हें सहन करने की क्षमता बढ़ती है। यानी कि गर्मी में सर्दी से और सर्दी में गर्मी से हमारी गन्ने की फसल को यह बचा करके चलता है। कार्बोहाइड्रेट के स्थानांतरण, प्रोटीन संश्लेषण और इनकी स्थिरता को बनाए में रखने में वृद्धि करता है। पौधों की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है उसे भी ये बढ़ाता है। यानी कि यदि आप पोटाश का उपयोग अपनी गन्ने की फसल के अंदर करते हैं तो हमारे गन्ने की फसल के अंदर रोग भी बहुत कम लगेंगे। इसके साथ साथ हमारा जो गन्ना होगा इसके अंदर मिठास की मात्रा बढ़ जाएगी, गन्ने के अंदर वजन बढ़ेगा, सुक्रोज की मात्रा बढ़ा करके चलेगा और हमारा जो गन्ना होगा इसका तना बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा, जिससे ये आसानी के साथ नीचे नहीं गिरेगा। और किसान भाई, हमारे गन्ने के ऊपर जो चमक है, चमक को ये लगातार बना करके रखता है, चमक को लगातार मेंटेन करके रखता है। इसके साथ साथ किसान भाई, यदि आप पोटाश का उपयोग अपने गन्ने की फसल के अंदर करते हैं तो आपकी गन्ने की फसल की जो पैदावार क्षमता है वो लगभग 10 से लेके 15 परसेंट आपके गन्ने की पैदावार बढ़ जाएगी। और इसके साथ साथ ये टिलरिंग करने में भी हमारे गन्ने की फसल की बहुत ज़्यादा मदद करता है, इसलिए आप पोटाश का उपयोग कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसकी कितनी मात्रा आपको किस समय पर लेनी चाहिए। तो यदि आपने बुआई के समय पर इसकी मात्रा ली थी तब तो बहुत अच्छी बात है, और यदि आपने बुआई के समय इसे नहीं लिया तो किसान भाई इसे डालने का सबसे सही और उपयुक्त समय जो है वो है जब हमारे गन्ने की फसल के अंदर लगभग एक से दो गन्ने की पोई पड़ जाती है। उस समय पर यदि आप इसे डालते हैं तो हमारे गन्ने की मोटाई को बढ़ाने में, सुक्रोज की मात्रा को बढ़ाने में, तने को मजबूत करने में, गन्ने पर चमक बढ़ाने में ये बहुत ज़्यादा अहम भूमिका इस समय पर निभा सकता है। और आपको यदि मात्रा की बात की जाए तो लगभग 25 से लेकर 30 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप जो हैं इसे गन्ना जब हमारा दो से तीन पोई पड़ जाता है उस समय पर इसे डाल सकते हैं। बहुत ही अच्छे परिणाम आपको इसे देखने को मिल सकते हैं। आप चाहें तो इसके साथ कैल्शियम नाइट्रेट को भी मिक्स कर सकते हैं। कैल्शियम नाइट्रेट यदि आप इसका अंदर मिक्स करेंगे तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं मिलेगा। और कैल्शियम नाइट्रेट और पोटास इन दोनों का जो काम है, इन दोनों का काम गन्ने की मोटाई को बढ़ाने का ही होता है। वैसे यदि मैं एक सही तरीका आपको बताऊं तो इन दोनों में आपको कम से कम एक महीने का अंतर रखना चाहिए। पहले आप पोटाश डाल दीजिए, उसके लगभग एक महीने बाद आप यदि कैल्शियम नाइट्रेट डालते हैं तो दोनों अपना अपना रिजल्ट आपको अलग अलग दिखा पाएंगे और बहुत अच्छे परिणाम किसान भाई आपको देखने को मिलेंगे। यदि आप इसका स्प्रे करने चाहते हैं तो NPK 0 0 50 का आप स्प्रे भी कर सकते हैं। इसकी मात्रा एक से लेकर डेढ़ किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप ले सकते हैं और इसका स्प्रे आप अपने गन्ने की फसल के ऊपर कर सकते हैं। इससे भी बहुत अच्छे परिणाम आपको देखने को मिलेंगे।